तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में। तो यार आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note 7 Pro की नई अपडेट के बारे में। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और चैनल पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है Redmi Note 7 Pro और यहाँ पर एक नई अपडेट जो है वो पुश की गई है। तो यहाँ पर मैं आपको व्हाट्स न्यू में दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको जून का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको अभी भी एंड्रॉयड 9.0 की ही सपोर्ट देखने को मिलती है। यार उम्मीद बहुत ज़्यादा थी क्योंकि Redmi Note 7 को जो है वो android 10 की अपडेट देखने को मिली है जून के सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ। पर दोस्तों Redmi Note 7 Pro में ऐसा नहीं हुआ, हमें यहाँ पर एंड्रॉयड 9.0 की ही सपोर्ट मिलती है। यार बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ और ना ही Miui 12 हमें देखने को मिला है। ये एक छोटी सी अपडेट है, कुछ बग फिक्स यहाँ पर किए गए हैं और आपको जून का सिक्योरिटी पैच लेवल दे दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके सिस्टम में कोई भी ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगी। तो अगर आप यहाँ पर बैटरी एंड परफॉर्मेंस में जाएंगे कोई भी अल्ट्रा पावर सेविंग मोड की ऑप्शन नहीं आती है। एडिशनल सेटिंग्स में भी कुछ भी ज़्यादा नहीं है, सब कुछ वैसे का वैसे। स्पेशल फीचर में भी सब वैसे ही है। वीडियो टूल बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप जो है वो आपका सिक्योरिटी जो clean master and all the enable है, अगर आप यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आप गैलरी में जाते हैं तो आपको यहाँ पर ये जो है वो मिल जाता है। तो आप यहाँ पर जो है वो फ्लोटिंग विंडो लगा सकते हैं। पर दोस्तों आपको यहाँ पर जो है वो कुछ बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे सिक्योरिटी को लेकर कि या सिक्योरिटी को कैसे एनहेंस किया जाए हमारे डिवाइसेस में। तो यार मैंने एक वीडियो बनाई थी पर काफ़ी लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी थी। तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे जो Xiaomi जो है वो हमारे जो यूज़र डेटा है उसे यूज़ करता है हमारा एक्सपीरियंस को अच्छा बनाने के लिए। पर यार कोई भी यहाँ पर एक्सपीरियंस अच्छा नहीं होता, हमेशा बग्स ही देखने को मिलते हैं। कुछ ज़्यादा जो है वो यहाँ पर जो है हमें कोई अपडेट भी नहीं इतनी जल्दी मिलती और जो फीचर्स हैं वो भी नहीं मिलते, बस जो है वो डेटा कलेक्ट करते हैं। पर दोस्तों यहाँ पर एक सिक्योरिटी में एक फ़ीचर है जिसे आप मस्ट जो है ऑफ़ कीजिए, क्योंकि आपका जो डेटा है वो सर्वर पर जो है वो अपलोड नहीं होगा, यानी कि Xiaomi collect नहीं करेगा। तो यहाँ पर आपने से पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में जाना है और यहाँ पर प्राइवेसी में आना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर आपने ये ऑफ नहीं की थी फ़ोन को जब आपने जो है वो सेटअप किया था, पर आपको अब देखने को मिलती हैं।
तो यहाँ पर लिखा गया है यूज़र एक्सपीरियंस प्रोग्राम, तो यहाँ पर जो है वो आप इसे ऑफ रखिए। तो sharing your usage stats with us, इसे ऑफ रखिए। और यहाँ पर डायग्नोस्टिक डाटा ऑटोमेटिकली, तो यहाँ पर लिखा गया है usage stats which help us locate and solve issue may contain your personal information. तो यार आप इसे भी ऑफ रखिए क्योंकि ये कोई बग बुग फिक्स नहीं करते, बस डेटा कलेक्ट कर लेते हैं। यदि ये Xiaomi नहीं है, सभी डिवाइस सभी कंपनीज करती हैं जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यार आप इसे ऑफ रखिए और यहाँ पर आपको कुछ भी नया देखने को नहीं मिलेगा। फ़ोन की परफॉर्मेंस थोड़ी सी ठीक हुई है, मैंने तो अभी रीसेट किया है तो अच्छी ही होगी, पर आप कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा कि आपको परफॉर्मेंस कैसी लगी इस डिवाइस की। तो यार यहाँ पर कुछ ज़्यादा नहीं आया है, सब कुछ सेम है। तो यार आज के लिए बस इतना ही।